क्या अपनी मौत बेच के आप मतदाताओं के मत खरीदना चाहते हैं? ये तमाम बात मैं इसलिए कर रहा हूँ कि क्या इस देश का प्रधानमंत्री अपने आप को इतना असुरक्षित समझता है कि हर जगह उनके मृत्यु के षड्यंत्र हो रहे हैं, हर जगह उनकी मृत्यु की कामनाएं हो रही है। कभी माँ का प्यार दे बेच के, कभी अपनी गरीबी बेच के, कभी चाय बेच के, तमाम चीज़ें करके आप बार-बार लोगों को अपील करते हैं कि आप उनको मत दें। कभी माँ का प्यार दे बेच के, कभी अपनी गरीबी बेच के, कभी चाय बेच के, तमाम चीज़ें करके आप बार-बार लोगों को अपील करते हैं कि आप उनको मत दें। क्या modi जी के पास कोई उपलब्धि नहीं 2014 से लेकर आज तक, जिसके बलबूते पे वो uttarpradesh में भारी बहुमत में भाजपा को लाने का संकल्प कर सकते? नमस्कार, स्वागत है आपका hind voice में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम ashok wankhede बोलता है। ashok wankhede बोलता है तो फिर ashok wankhede तोलता है, और इस बार तुलेंगे प्रधानमंत्री जी आदरणीय नरेंद्र modi. इसका कारण है, यदि मैं इस पांच राज्यों के chunav की बात करूं तो उत्तराखंड, मणिपुर, गोवा, पंजाब में तो वोटिंग हो चुका है। uttarpradesh में सात चरणों में मतदान था, पांच चरण समाप्त हुए हैं। करीब करीब तीन सौ के आसपास की सीटों पे मत डल चुके हैं। लोगों ने ये फैसला कर दिया है इन तीन सौ सीटों में कि आने वाली सरकार किसकी होगी। ये दो चरण मेरे हिसाब से फॉर्मेलिटी के हैं। लेकिन फिर नरेंद्र modi जी की बात मैं क्यों कर रहा हूँ? इस chunav में, खासकर इस पांच राज्यों के chunav में, हमने देखा भाषा का प्रयोग और चीज़ों का जो उपयोग हुआ वो इतने निचले स्तर पे हुआ कि सुनने वाले भी शर्मसार हैं, विश्लेषण करने वाले भी शर्मसार हैं, देश शर्मसार है, लेकिन बोलने वाले इतने बेशर्म हैं कि उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। याद कीजिए, पंजाब में जब प्रधानमंत्री जी गए थे तब एक पुल से वापस आते हुए उन्होंने जब फिर नहीं जा पाए क्योंकि कुछ वहाँ प्रदर्शनकारी थे, गलती किसकी थी इसके लिए अभी तक कोई ठोस सबूत सामने नहीं आए, उस पर तो अलग से एक विश्लेषण हो सकता है। लेकिन जब वापस आए तो उन्होंने एक बात ज़रूर कही कि बता देना आपके मुख्यमंत्री से कि मैं जीवित वापस जा रहा हूं। मानो पंजाब के मुख्यमंत्री ने नरेंद्र modi देश के प्रधानमंत्री इनके हत्या का पूरा षड्यंत्र रचा था और उससे बच के वो वापस आ गए। यही मायने इसके निकलते हैं। उसके बाद हाल ही में उन्होंने बनारस में कहा कि मेरी मौत की कामनाएं की जा सकती की, की जा रही थी यहाँ पे, और मुझे खुशी होगी मुझे बनारस में मौत आएगी। तो मैं थोड़ा पीछे आपको लेके चलता हूँ। मौत का जिक्र स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने भी किया था। ओडिशा की एक सभा में भाषण करते हुए उन्होंने कहा था कि मेरे खून का आखिरी कतरा जब तक मेरे शरीर में है, मेरे अंतिम समय तक मैं इस देश की सेवा करूंगी। कुछ दिनों के बाद उनकी हत्या हुई और वो जो उन्होंने वाक्य कहा था वो उस समय काफ़ी टीवी चैनलों में और अखबारों ने यूज़ किया कि मानो जैसे उन्हें अपने मृत्यु का आभास हो चुका था। लेकिन उन्होंने ये बात इमोशनल होके कही थी। उन्होंने ये बात इसलिए नहीं की थी कि उन्होंने चुनाव में उसको बेचना था या राजनीति करनी थी। उस टाइम उड़ीसा में चुनाव भी नहीं थे। उन्होंने यूं ही कहा था क्योंकि उनको इंटेलिजेंस की लगातार रिपोर्ट आ रही थी कि उनके जो अंगरक्षक में जो सिख समुदाय के लोग हैं उनको निकाला जाएगा। लेकिन इंदिरा जी ने कहा कि सवाल ही नहीं उठता। ऑपरेशन ब्लू स्टार की बात थी। ये तमाम बात मैं इसलिए कर रहा हूं कि क्या इस देश का प्रधानमंत्री अपने आप को इतना असुरक्षित समझता है कि हर जगह उनके मृत्यु के षड्यंत्र हो रहे हैं, हर जगह उनकी मृत्यु की कामनाएं हो रही है और उससे वो लगातार बचते आ रहे हैं। यदि प्रधानमंत्री अपने आप को असुरक्षित समझते हैं तो फिर देश की सुरक्षा के लिए देश किसके तरफ देखेगा? क्या ये कहना बनारस में, जबकि चुनाव है अब उस अंतिम दो चरण, तीसरे चरण से पूर्वांचल शुरू हो गया और अंतिम दो चरण तो पूर्वांचल में ही है, उस पूर्वांचल में ये कहना कि मेरे मौत का, जब मैं यहाँ काशी कॉरिडोर में आया था डेडिकेशन करने, तो मेरी मौत का भी लोग कुछ आशा कर रहे थे। क्या अपनी मौत बेच के आप मतदाताओं के मत खरीदना चाहते हैं? कभी माँ का प्यार दे बेच के, कभी अपनी गरीबी बेच के, कभी चाय बेच के, तमाम चीज़ें करके आप बार-बार लोगों को अपील करते हैं कि आप उनको मत दें। चुनाव के पहले बात विकास की होती है। Make in India, stand up India, break in India, क्या क्या इंडिया, सारे इंडिया होते हैं। और मतदान के पहले फिर एक अपील होती है कि मेरे मृत्यु की कामना हो जाती है, मुझे काशी में मृत्यु आए तो सबसे अच्छा लगेगा। यहाँ तो लोग मृत्यु के समय गंगा में गंगा जल के दो बूंद लेके भी अपने आप को स्वर्ग में रास्ता मिलता है ऐसा समझते हैं। काशी में मृत्यु की कामना करने वाले कई लोग काशी में अपना पूरा बुढ़ापा काटते हैं और वहाँ एक बहुत बड़ी एक सामाजिक, चाहे इसको कुरीति कहो या कुछ भी कहो, तो जो लोग जाते हैं काशी में और अंतिम समय तक काशी में रुकते हैं वो कभी कामना नहीं करते या बोल के नहीं दिखाते कि हम काशी में मृत्यु आए तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। क्या modi जी के पास कोई उपलब्धि नहीं 2014 से लेकर आज तक, जिसके बलबूते पे वो uttarpradesh में भारी बहुमत में भाजपा को लाने का संकल्प कर सकते। बात होती है लाभार्थियों की। हम अनाज दे रहे हैं, अनाज दे रहे हैं तो कोई ऐसा नहीं कर रहे हैं। आर्टिकल 19 बताता है राइट टू फूड भारतीय संविधान का, और राइट टू फूड के तहत अनाज देना ये कर्तव्य है सरकार का, एहसान नहीं है। फिर गद्दारी और नमक का कर्ज अदा करने की बात क्यों होती है? इसके पहले भी सरकारों ने बांटा है अनाज, लेकिन इसका राजनीतिकरण नहीं हुआ। लाभार्थी कहीं हुए हैं। क्या देश में जब हरित क्रांति हुई तो उसका लाभ नहीं मिला? क्या बड़े-बड़े डैम बने तो उसका लाभ नहीं मिला? 1947 से लेकर आज तक जितनी भी सरकारें बनी क्या लाभ नहीं मिला? आईआईटी आईआईएम बने तो लाभ नहीं मिला, एम्स बने तो लाभ नहीं मिला, तब की सरकारों ने रोड्स बनाए तो लाभ नहीं मिला, लेकिन लाभार्थियों को कभी ये जचाया नहीं गया कि आपको दिया जाता है। आज के देश में इस देश की गरीबों की ये विडंबना होती है कि उनको दिया भी जाता है तो उनको बोला जाता है कि याद रखिए दे रहे हैं, वोट दीजिएगा नहीं तो गद्दार कहलाओगे, नमक हराम कहलाओगे। लेकिन किसी गरीब ने, मतलब मैं गरीब क्या कहूँ उसको, मजबूर परिवार जिसको मैंने अपने यूपी के दौरे पे जब गांव में पूछा कि नमक मिल रहा है, हक भी तो अदा करना पड़ेगा, उन्होंने कहा कि नमक हरामों का नमक हलाल कैसे होने लगा है। मुझे बहुत बुरा लगा। बोला जो हमारा मत खाते हैं वो भी तो नमक खाने के बराबर हैं। 2014 से लेके आज तक जो जो स-, हमको लॉलीपॉप दिए गए, जो जो आश्वासन दिए गए, उसमें से पूर्ति कहाँ हुई? जब आप अपने दिए हुए वचन को, वचन से गद्दारी कर सकते हो तो फिर हमसे नमक हलाली कैसी अपेक्षा करते? ये लाभार्थियों का जो वोट बैंक इन्होंने बनाया उसका रिएक्शन। गैस सिलेंडर दिया तो गैस भरने के लिए पैसे नहीं। मानो किसी के घर को, घर पे हाथी बांध के चले आओ कि हमने आपको हाथी गिफ्ट किया, साहब इस हाथी को खिलाएगा कौन? ये सफ़ेद हाथी तो गले पड़ गया। क्या हमारे chunav में अब मात्र भारत पाकिस्तान, जिन्ना, कब्रिस्तान, बीस अच्छी अस्सी, गुंडा, बुलडोज़र, यही शब्दावली है जो chunav जितवाएगी? मृत्यु, हत्या। क्या किसी के पास ये ब्लूप्रिंट है कि आने वाले 5 साल में uttarpradesh का कोई नौजवान बाहर नौकरी के लिए नहीं जाएगा? किसी के पास नहीं है। क्या किसी के पास इसका ब्लूप्रिंट है कि किसानों को गन्ने का पूरा बाकाया जिस दिन गन्ना देता है उसके दूसरे दिन पेमेंट होगा? किसी के पास नहीं है। आवारा पशुओं की जब व्यथा सामने आती है तो गोबर बेचने की बात होती है, आवारा पशु को संभालने की बात नहीं होती। क्या हमारे नेता सत्ता का मक्खन खाने के लिए इतने निचले स्तर पे उतरेंगे? और इतने निचले स्तर पे उतरने के बाद भी यदि वो chunav जीतते हैं तो मुझे ये कहने में कोई शर्म नहीं या कहने में अफसोस भी नहीं। फिर गलती उनकी नहीं, गलती हम लोगों की है जो इतने निचले लेवल पे जाने वाले लोगों को भी हम सत्ता में बिठाते हैं। मैं चुनाव के कई पहले दिन, कई दिनों से, जब से ये शो शुरू हुआ तब से मैं कई बार अपील कर चुका हूँ कि अभी चुनाव है नहीं है ये बात नहीं है, लेकिन जब तीस सेकंड मिलते हैं बटन दबाने के लिए तब बटन सोच समझ के दबाइएगा। जिसने राजनीति का जो कैरेक्टर है वो इसने लो लेवल पे लाया, ऐसे नेताओं को दूर रखिएगा। आज इतना ही, फिर आऊँगा किसी नए विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, लेकिन देखते रहिएगा।